मैं जा रहा हूँ साइकिल से, बहुत ही खतरनाक बताया है, बोला है कि शाम होने से पहले वहाँ से वापस आ जाना और किसी गाड़ियों वालों के साथ जाना क्योंकि आप साइकिल से जा रहे हैं। बहुत
प्रतिबंधित क्षेत्र है, यहाँ पर अवैध प्रवेश दंडनीय है। इस क्षेत्र में वन्य जीव विचरण करते हैं जो कि आपके लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। यार ये रे पीछे ये वो भाग गए। मैंने आपको बोला था ना दोस्तों कि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है यार। देख लो चारों तरफ ना तुम्हें कुछ नहीं दिखाई दे रहा होगा, कोई भी, सिर्फ मैं और मेरी ये साइकिल। देखो शेर हाथी कोई है। यहाँ पर वन विभाग है और इनको हमने सूचना दे दी है वैसे तो, लेकिन इन्होंने हमको मना किया है कि भाई अगर तो आपको सुबह 10 बजे आना चाहिए था ताकि आप 12-1 बजे तक वापसी आ सकें। फिलहाल इस वक्त रिस्क है बहुत ही जाना, आप अपने रिस्क पर जाएं।
हेलो एवरीवन, welcome to world. दोस्तों कैसे हैं आप सब और स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel world Ghumakkad में। मैं हूं इस वक्त चंडीगढ़ और मैं जा रहा हूं साइकिल से फिलहाल एक ऐसे मंदिर में जिसका मुझे भी नहीं पता, लेकिन किसी ने बताया वो जंगलों के बीच से जाता है और इन्हीं पहाड़ियों के बीच में है और मैं आज आपको वहां पर लेकर चल रहा हूं। रास्ता बहुत ही खतरनाक बताया है, बोला है कि शाम होने से पहले वहां से वापस आ जाना और किसी गाड़ियों वालों के साथ जाना क्योंकि आप साइकिल से जा रहे हैं। बहुत ही रिस्क है क्योंकि शेर, चीता, भालू और जानवर वगैरह वहां पर मिल जाते हैं और नदियों के बीच से ही, यानी गंगा नदी के बीच से ही होकर वहां पर भी जाना पड़ता है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबाना, वीडियो को शेयर करना।
हमने एक रास्ता बिल्कुल सीधे जाएगा और एक मुड़ेगा लेफ्ट हैंड साइड पर, यानी उल्टे हाथ की तरफ, और हमें भी उल्टे हाथ की तरफ ही मुड़ना है। जा रहा है बिल्कुल सीधे उस। अब आपको देखना है ये जंगलों से होकर जाता है और यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। और वो किस्मत की बात है कि आपको रोड पर ही बाघ आ जाए या हाथी आ जाए, कोई भी आ जाए, कुछ भी आ जाए। तो दोस्तों वीडियो में बने रहना। बाइक से है या कार से है, कार से है अंदर सेफ्टी है एक तरह की, बाइक से है तो भी आप थोड़ा स्पीड से चल सकते हैं। लेकिन मैं साइकिल से ये जंगल सफारी है, Rajaji nationl park.
जंगल भरा है,
सांस चढ़ गया क्योंकि यहाँ पे ना चढ़ाई है बहुत तकड़ी। सॉरी पक्षी दिखा रहा हूँ, उसको कमेंट करके बताना मुझे ये कौन सा पक्षी है दोस्तों। देखिए ये बैठा, ये देखिए। सिर्फ आप लोगों से इतना ही कहना है दोस्तों, ज़िंदगी पता नहीं किसकी कितनी है, प्लीज़ यार सपोर्ट कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, और कुछ नहीं जाता यार एक लाइक भी करने में, आपका पैसे थोड़े ही खर्च हो रहे हैं।
दोस्तों ये उड़ा
साइकिल चल रही है ये, मैं चल रहा हूँ पैदल। ये सच में ही इस रास्ते पर चलना बहुत बड़ा रिस्क है, लेकिन अपने पास पहले पैदल ही थे, अब साइकिल आई है दोस्तों आप लोगों के सपोर्ट करने के कारण। सिर्फ बस आप लोगों का प्यार मिलता रहा, इतना ही बहुत है। जंगल में यानी पेड़ों में अगर हलचल भी होती है या फिर काफ़ी पत्ते गिर जाएं तो बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे बस पता नहीं कौन जानवर। देख ही रहे हो कितनी दूर मैं आ गया हूँ, दूर दूर तक ना कोई नहीं दिखाई दे रहा है।
आप चल रहा है,
तो दोस्तों किसी को यदि पसंद हो इस तरह से जंगलों में चलना तो प्लीज़ मुझे कमेंट करना, और कोई मेरे साथ चलना चाहता है तो प्लीज़ welcome है दोस्तों आप। और यहाँ से चढ़ाई नहीं है, नीचा ही है, यानी नीचे की तरफ जाना है, इसलिए हमारी साइकिल भागी जा रही है दोस्तों। तो भाई साहब रिस्क है बहुत तगड़ा, कसम से यार, एक हाथ से साइकिल नहीं चला सकता। जंगल ही जंगल है, कोई शेर आ जाए, कोई बाघ आ जाए, लेकिन फिलहाल तो मैं स्पीड पे हूँ दोस्तों, इस टाइम तो कुछ भी आ जाए। गौर से पढ़िए जरा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। ये राजाजी टाइगर रिजर्व का प्रतिबंधित क्षेत्र है, यहाँ पर अवैध प्रवेश दंडनीय है। इस क्षेत्र में वन्य जीव विचरण करते हैं जो कि आपके लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं, इसलिए किसी भी प्रकार का प्रातःकालीन एवं संध्याकालीन भ्रमण। पानी चलता है सड़क से होते हुए इधर चला जाता है हरिद्वार की तरफ। और कभी कभी ना यहाँ पर ऐसा भी हो जाता है दोस्तों कि आप जंगल में आए हैं और एकदम से अचानक कि भागो भागो शेर आया, शेर आया, शेर आ गया, वो आ गया, शेर आ गया, भागो, ऐसा भी हो जाता है बहुत सी बार दोस्तों। तो यार थोड़ा सिक्योरिटी में रहिए और सेफ रहिए। और पेड़ देखिए आप, पत्ते भी नहीं है इस पेड़ पे, लेकिन फिर भी ये पेड़ खड़े हैं। मतलब इतने पुराने पुराने पेड़ आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगे कि शायद ही आपको कहीं देखने बस मज़ा ही कुछ हो रहा है, लेकिन अगर वो सामने आएगा तो भाई उसका ही मज़ा आएगा, अपना तो कुछ आने से रहा।
शेर हो तो यार के लिए।
फिलहाल चलते जा रहा हूँ, देखो आधा घंटा हो गया सच में ही। ये RCC road है और ये अभी बनी है कुछ सालों में ही।
हरिद्वार में आपको सस्ते और महंगे दोनों होटल मिलेंगे और धर्मशालाएं भी आपको सस्ती और महंगी दोनों मिलेंगी। यहाँ पहुँचने के लिए आपको ऑटो, गाड़ी सब कुछ मिलेगा दोस्तों।
आपको बोला था ना दोस्तों कि या मौसम इस तरह का होता है तो इस तरह से पानी आता है और इधर से चला जाता है, और मैं भी इसको चीरते हुए जा रहा हूँ। फिलहाल तो सीधे जाना है, बहुत दूर जाना है, पता नहीं कहाँ जाना है। चलते ही जा रहा हूँ, चेतावनियाँ चेतावनियाँ लिखी हुई हैं, पूरा जंगल है यार चारों तरफ से। लेकिन अब भूख लग रही है भाई, मुझे पता था इस जंगल में कुछ नहीं मिलने वाला। भैया जब यहाँ कुछ नहीं मिलेगा तो खाऊंगा पीऊँगा क्या, और साइकिल भी नहीं चलेगी, कुछ भी नहीं चल पाएगा। इसलिए दोस्तों कुछ ना कुछ तो लाना ही था, और अपनी देसी डाइट गुड़ चना। तो भाई साहब पानी लाना यार, पानी लाना भूल गया हूँ, अब दिक्कत हो रही है यार। तो गाइस वो देखिए हिरन, हिरन, अबे यार ये रे पीछे, ये वो भाग गए। मैंने आपको बोला था ना दोस्तों कि यहाँ पर कुछ भी हो सकता है यार। तो भैया मिले हमको, कहाँ से आप?
हम तो हरिद्वार से। हरिद्वार।
आप हरिद्वार से ही हैं, अच्छा अच्छा। लेकिन अगर बाइक होती ना कसम से मैं आपको इसके अंदर भी जाके दिखा देता। और जब तक ये चेक पोस्ट ना आ जाए आपको भी बिल्कुल नहीं रखना है, ये भी आपको पार करना पड़ेगा। तब एक घंटा हो चुका है चलते चलते साइकिल से। ये टाइगर चिल्ला रेंज है दोस्त, ये चिल्ला रेंज है।
वाह, अच्छा, क्या चार्जेस वगैरह लेते हैं आप यहाँ पे घुमाने का इसका?
भैया इसका 2500 रुपये गाड़ी का है, 150 रुपये पर पर्सन है।
अच्छा, 2500 रुपये गाड़ी है और 150 रुपये पर पर्सन है। कितना घुमाएंगे क्या?
36 किलोमीटर का रन है, 2 से 2.5 घंटे का टाइम लगता है इसमें।
36 किलोमीटर। अच्छा
सारे ये elephant, tiger, leopard, deer, spotted deer, barking deer, hyena, wild boar, peacock, bear सभी है लगभग लगभग।
अच्छा अच्छा, सभी तरह के जानवर इसके अंदर मिलेंगे।
हाँ।
जितनी गाड़ियाँ यहाँ पर खड़ी है ना, ये जिप्सियाँ खड़ी हुई हैं, इनमें ही आपको लेकर जाया जाएगा। इसका पर पर्सन का चार्ज है 150 रुपये और जिप्सी यानी कार का चार्ज है दोस्तों 2500 रुपये। सुबह 6:30 से 9 बजे तक आप आएंगे, इसमें बुकिंग करनी पड़ेगी आपको 2:30 से, यानी दोपहर को 2:30 बजे से शाम को 4 बजे तक। तो जंगल सफारी का यदि आपको मज़ा लेना है तो दोस्तों इसके लिए तो आपको यहाँ पर पहुँचना ही पड़ेगा और हमें सब्सक्राइब भी करना पड़ेगा, क्योंकि यदि आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो यार आपको कैसे पता चलेगा कि आपको जाना कहाँ है। यदि आपके भी जूं हो रही हो दोस्तों, सिर में कुछ हो रहा हो तो इनसे संपर्क ज़रूर करना, ये कसम से आपको 1 घंटे में बिल्कुल सिर आपका साफ़ कर देंगे। तो भैया हमारे पास तो पैसे नहीं है दोस्तों, जीरो है यार, फिर से शुरू कर रहा हूँ दोबारा से आपके द्वारा। तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना और वीडियो को शेयर करें यार, और मेरा सपोर्ट करें। हाँ, चलता फिरता बाघ या चीता शेर कुछ भी मिल सकता है भैया, रिस्क भी है और क्या नाम है, अगर ये सब चीज़ देखना है तो आना तो पड़ेगा ही आपको। सोचिए मैं साइकिल पर हूँ दोस्तों और घने जंगल के बीच, और अगर इसकी जगह शेर होता या बाघ होता तो क्या। तो गाइस इस पुल को पार करने के बाद हमें <coughs> उल्टे हाथ की तरफ यानी लेफ्ट हैंड साइड मुड़ना है। तो भैया ये है चिल्ला डैम, क्या मस्त नज़ारा, क्या लोकेशन है एकदम। तो फिलहाल मेरा जो ये सफ़र है ये अभी फ़िलहाल चीला डैम तक पहुंचा है और ये जल विद्युत यानी यहाँ पर बिजली बनाई जाती है फिलहाल, और इसी रोड पर आपको चलना है। लगभग यहाँ से 12 किलोमीटर का रास्ता होगा दोस्तों, और फिलहाल साइकिल से ही जाना है और साइकिल से ही आना है। तो प्लीज़ यार सपोर्ट तो बनता है यार, है ना। ओए तो खिंचवा लो फोटो। देखिए भाई साहब ये जू पा रहा है, जू। फोटो खिंचवा लो फोटो। ओ तेरी डर लग रहा है क्या? डर? ये देखिए कैसे घूर रहा है मेरे को, चारों तरफ बंदर ही बंदर है भाई साहब। ये बैठा नीचे।
ये क्या है? बारहसिंगा है शायद, और वो उसका बच्चा और वो उसकी माँ है शायद। भाई साहब ये तो यहाँ आराम से मिल जाते हैं, बहुत ही प्यार से देख रहा है इधर की तरफ ही। भैया हमारे पास कैमरा अच्छा नहीं है, फ़ोन से ही मैं वीडियो बनाता हूँ दोस्तों, तो प्लीज़ यार अभी कंडीशन अपनी ख़राब है, वरना आपको बिल्कुल क्लियर क्लियर मैं दिखाता, आप सपोर्ट करना यार प्लीज़।
सामने ना आपको दिखाई दे रहा होगा वो वहाँ पर एक गाड़ी खड़ी है, गाने बज रहे हैं उसमें और लड़के बैठे हुए हैं वहाँ पे, क्योंकि आप खुद ही सोचिए ना पूरे जंगल में कोई नहीं है यहाँ पर। और भैया आपको यकीन नहीं होगा वहाँ पर क्या चल रहा है, वहाँ पार्टी चल रही है भाई साहब, दारू पार्टी जिसको बोलते हैं, क्योंकि रोकने टोकने वाला तो यहाँ कोई होगा ही नहीं। तो भाई साहब यहाँ जो पार्टी चल रही है देखिए वो खड़ी गाड़ी वो नज़र आ रहे होंगे आपको। अब वो कैसी भी पार्टी हो सकती है, पास जाकर ही पता चलेगा।
तो दोस्तों फिलहाल मैं सामने से आया था इस ब्रिज को पार करने के बाद
ये एक रास्ता जा रहा है सीधा ऋषिकेश एम्स, और इसके ठीक सामने लिखा हुआ है देखिए ऋषिकेश इधर से जाना है और विंध्यवासिनी मंदिर सीधे जाना है। तो हमें इधर से जाना है, यानी सीधे जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पहुँच गया हूँ फ़िलहाल, और यही गेट है जहाँ से हम विंध्यवासिनी मंदिर अंदर जाएंगे। यहाँ से भी लगभग 5 किलोमीटर पड़ेगा अंदर। और ये यहाँ पर वन विभाग है और इनको हमने सूचना दे दी है वैसे तो, लेकिन इन्होंने हमको मना किया है कि भाई अगर तो आपको सुबह 10 बजे आना चाहिए था ताकि आप 12-1 बजे तक वापसी आ सकें। फ़िलहाल इस वक्त रिस्क है बहुत ही जाना, आप अपने रिस्क पर जाएं। बाकी जैसा भी होगा रहेगा दोस्तों, आज मैं बताता रहूँगा आपको। आज ये रिस्क लेकर भी अंदर चलना ही है। यहाँ से दो रास्ते कटते हैं, एक ये नीचे जो कच्चा रास्ता जा रहा है यही जाएगा अंदर की तरफ। अब क्या होगा तो वीडियो को शेयर करना दोस्तों, क्योंकि यहाँ से रास्ता बिल्कुल अकेले, बिल्कुल शांत और बिल्कुल कच्चा रास्ता, ना कोई आपको सड़क मिलेगी और ना ही कोई साथी। पानी भरा हुआ है, कैसे कैसे आ रहा है, इसको ही पार करके जाना है और जंगल का रास्ता बहुत ही खतरनाक है। तो गाइस बंदर तो आपने देखे लिए, देखिए लंगूर और लंगूर के बच्चे आपने नहीं देखे होंगे तो ये देखिए यहाँ कोई भी जानवर आ जाएगा भैया वो साइकिल से तो तेज भागेगा ही दोस्त। बस पहुँचने ही वाला हूँ, थोड़ी दूर हो रहा है दोस्तों, लेकिन इस बीच कुछ भी हो सकता है। एक चीज़ नोटिस करी होगी, कोई भी दूर दूर तक नहीं दिखाई दिया होगा। बड़ी मुश्किल से एक बाइक वाला भाई है, ये शायद ये मिला है। ये पूछता हूँ कितनी दूर और है। और एरिया देखिए आप, बिल्कुल सॉफ्ट, बहुत ही दूर दूर तक, मतलब बारिश या पानी या बरसात का मौसम होता है तो ये भर भर के आती है दोस्तों, तो उस वक्त तो बहुत ही ज़्यादा रिस्क है यहाँ पर आना। तो फिलहाल मेरे पीछे एक गाड़ी आ रही है फॉरेस्ट वालों की, मैं आपको दिखाता हूँ आराम से ऐसे। ये देखिए ये फॉरेस्ट वालों की गाड़ी है भैया, क्योंकि जंगली जानवरों का डर रहता है ना, इसी वजह से गाड़ी में बैठा कर लाया जाता है आपको यहाँ तक। और देख रहे हो आप, चारों तरफ नज़र घुमाओ और तुम्हारा भाई अकेला और कोई नहीं। ये भी और से आवाज़ मारनी पड़ेगी, कोई है? कोई नहीं है। तो भाई हालत ख़राब हो गई है चलते चलते। देख लो चारों तरफ ना तुम्हें कुछ नहीं दिखाई दे रहा होगा, कोई भी, सिर्फ मैं और मेरी ये साइकिल। देखो कितना ऊंचे पहाड़ है यार, थक गया हूँ भाई, हालत ख़राब है, सच में हालत ख़राब है। और अभी पता नहीं कितना जाना है इधर। और ना दोस्तों वो सामने जो आपके पहाड़ दिखाई दे रहे हैं, देखो इन पे नज़र मारो यार, देखो कैसे खिसके हुए पड़े हैं पूरे पेड़ वेड़ सब, पहाड़ सब नीचे टूटा हुआ पड़ा है। मतलब बारिश आने पे क्या हाल होता होगा, क्या मंजर होगा, सोच के देखो। ऊपर पहाड़ी है, ये देखो नीचे पूरा पहाड़ खिसका हुआ पड़ा है यार, ये पूरे पेड़ वगैरह सब तबाह हो रखे हैं यहाँ पे। और ये शायद नीचे ऐसा है कि आग भी लगाई गई होगी, तो जंगलों में जैसे आग लग जाती है, और नीचे काले काले पहाड़ पत्थर, पता नहीं यार क्या क्या है। सोच के देखो यार कितना खतरनाक, कितना रिस्की है यार ये। ये लोग आ रहे हैं, मैं जा रहा हूँ, इनको पता है भाई इस टाइम पे लौटना है वापसी।
और आई, इसको भी पार करना पड़ेगा, क्योंकि इनको तो पार कर करके यहाँ पर जाना ही पड़ेगा भाई साहब, बिना इनको पार करे आप नहीं जा सकते। पर बाज उड़ रहा है, नीचे नदी चल रही है, भरा हरा भरा जंगल है, सुनसान रास्ता है और मैं अकेला हूँ बस यार। पता नहीं और थोड़ी दूर हो रहा है, शायद पहुँच जाऊँगा फिर मैं। ये दूसरी नदी यानी तीसरी नदी है, अभी इसको भी हमें पार करना पड़ेगा। और वो सामने देखो आप, लंगूर बैठे हुए हैं यार। तो गाइस जूते उतार लिए हैं लेके हाथ में, और ये सब चीज़ चलनी पड़ेगी। और साइकिल को भी पार कराना है और अपने आप को भी पार कराना है। वो देखो वहाँ पे जैसे कर रहे हैं इसको भी। और फिर वो गाड़ी फंस गई भाई की, उसको भी मुझे पार करना है। देखिए गाड़ी फंस चुकी है भाई साहब। और ये पांचवी नदी पार करो, और इस नदी को पार करने के बाद वहाँ जाना है ऊपर। हाँ, चलो दोस्तों पार करके देखता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ। फिर दोबारा से इसको भी पार करो, तब वो रास्ता आएगा। सामने गाड़ियाँ खड़ी हैं और ऐसे ही फिर ऊपर जाना है, दर्शन करना है, फिर वापसी निकलना है फटाफट, क्योंकि शाम होने पर बहुत तगड़ा रिस्क है।
दोस्तों वहाँ पर पहुँचने के बाद और मंदिर में पहुँचने के बाद यहाँ पर अपनी साइकिल खड़ी हो गई है। फिर यहाँ से वो जो सीढ़ियाँ आपको सामने दिखाई दे रही है, जा रही है, यहीं से अपने को ऊपर जाना है इस पहाड़ी पर। और वो रहा ऊपर मंदिर। और आप यहाँ पर चाय नाश्ता सब कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर सब चीज़ अवेलेबल है। कहाँ से आए भैया आप लोग?
Haridwar.
हरिद्वार से ही आए हो? अच्छा अच्छा, सही,
साइकिल से ये बढ़िया।
Thank you. तो भैया यहाँ से अब हम चलेंगे ऊपर। यहाँ से ना नज़ारा कुछ और ही होता है भाई। और जय माता दी। मेरी हालत देखो तुम, बहुत ख़राब है। तो दोस्तों सांस चढ़ चुका है और देख रहे हैं आप चारों तरफ पहाड़ है। इन सीढ़ियों से आप जाएंगे और आएंगे। और सामने है माँ विंध्यवासिनी मंदिर। दर्शन करेंगे, दर्शन कराएंगे आपको भी। ये यहाँ के पंडित जी वगैरह हैं। जय श्री राम। और देखिए आपको दर्शन हो रहे हैं, प्लीज़ आप सभी लोग दर्शन करिए और विंध्यवासिनी माता का नाम लिखकर लिखिएगा, जय माता दी लिखिएगा। और
कृष्ण जन्म लेने से पहले योग माया को आदेश दिए कि तुम जाके यशोदा के यहाँ जन्म लीजिए, हम कंस के कारागार में देवकी के यहाँ जन्म लेते हैं। जन्म लेने के बाद जब कंस मारना चाहता है तो वहाँ से छूटकर अष्टभुजा रूपधारी माँ विंध्यवासिनी देवी बिजली रूप में यहीं गिरती। ये यहाँ की महिमा है। यहाँ के महंत श्री विंध्यवासिनी दास जी महाराज हैं।
मतलब ये आप इस चीज़ को पढ़ लीजिए।
जिस तो पंडित जी, क्या वो बात सच है कि यहाँ पर शेर आता है?
जी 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 जी, नवरात्रों में पक्का आता है सर।
नवरात्रों में आता है।
जी।
जय माता दी। तो चारों तरफ जंगल और पहाड़ों के बीच है माँ विंध्यवासिनी का मंदिर। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए जय माता दी। कमेंट में लिखना और सभी को जय माता दी।
आज प्रथम बार आए हैं माता की कृपा से। काफ़ी वर्षों से नाम सुना था, लेकिन आज माता जी का आशीर्वाद प्राप्त हुआ है, बहुत अच्छा लगा। हम लोगों को परिवार से बार बार हम बुलाते रहे यहाँ पे और जनता कल्याण करते रहे, हम सबका कल्याण करते रहे। आपका भी धन्यवाद। और मंदिर के जितने भी यहाँ पर जिम्मेदार व्यक्ति है, पुजारी जी, उनका आभार।
गाजियाबाद से। जी, गाड़ी से। बहुत शांति है, आनंदमय जगह है।
भैया ने मुझको घर की बुनी हुई ये दी है, मेरे को बहुत अच्छा लगा कसम से, बहुत अच्छी लगा भैया, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर कसम से। Welcome welcome, जय माता दी। और भैया हरिद्वार से ही हैं। देखिए भैया, आप भी अगर यहाँ पर आएंगे आपको गाड़ी इस तरह से ही यहाँ पर जाती हुई मिलेगी और इस तरह की 3-4 नदियाँ हैं जो आपको वहाँ तक पार करके पहुँचाएंगी। फिलहाल मिलेंगे हम भी आगे की तरफ दोस्तों, ऐसे ही चलते रहेंगे। धन्यवाद।